तो यार स्वागत आप लोगों का मेरी न्यू टेक्ट वीडियो में और ये वीडियो होने वाली है मुबाइल के रिलेटेल बहुत ऐसी इंफोर्मेशन जो आपको शायद नहीं पता है और अगर पता है तो उसमें कुछ में भी ऐसी चीज़े हो जो आपको अभी तक नहीं पत सकते हैं तो वीडियो में एंट तक बने रही है क्योंकि मैं आपसे बात करने वाला हूं इसी वीडियो में मुबाइल फोन लेते से में कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जो आपको पता होना चाहिए तो चलिए यार वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और यार सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं कि जब भी आप एक न्यू फोन पाए करने जाते हैं तो फिलिपकाट एमाजॉन और जितनी भी बाकी सारी वेबसाइट्स हैं जैसे मी.com इस पे आपको अलगला तरह के फिल्ट दॉट को बैटरी कितनी चाहिए लिकन को भी इसमें सौंट वर्जन आपको इसमें शुब्रावेशं को और यार यहां को को इसमें जो प्रते। निए ले जो फिल्टर रहते और बाद में हमें रिग्रेट होता है जैसे कि अभी देश में बाद चलेगी चाइनिस एपस को बाइकाट करने की तो यह इसमें कुछ ऐसे एपस हैं जो प्री इंस्टॉल्ड आपके फोन में स्टॉल लाते हैं तो इसमें मी कॉम्निटी एप जो है वो प्री इंस्टॉल लात आप बौदरी नहीं करेंगे कि आपका बाकी काम चल रहा है ना इंस्टाग्राम फेस्बूक वाटसेब चल रहा है तो मार्क जगरुबग आपके फोन पर आज गार रहे हैं और बाकी चाइनिस वगर एपस के तरब कोई द्यान नी दे रहा और इससे सबसे पहले हम अब इस सिस्टम की जुरूरत होगी उस अपरेटिंग सिस्टम को आप गूगल से उनकी टर्म्स और कंडिशन्स या पॉलिस गारा कि अगर अगर अगरी करते हैं तो उसको आप अपने फोन के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं अभी जैसे हुआवे के जो फोन आ रहे हैं उसमें एंड प्रेक अपनी सर्विसेश्ट जाती हैं जिसके स्टॉर गतर आप अपने फोन के अंदर आप डाल सकते हैं जो कि गूगल प्लेट स्टॉर की जितनी उनके पास यंगल सकते हैं तो आप हांनेर का फोन लेंगते समय आप यह बात कर देयान जूरु रहे और आब बहुत करते ह कि stock android क्या है vanilla android क्या है और customized यहां कह सकते हैं कि आप जो भी एक फोन के ऊपर skin install करके आते हैं प्री इंस्टॉल चीज आते हैं तो अब हम इसके बारे में बात करते हैं यह stock android या vanilla android same चीज है यह वह android वर्जन है जो आपको pixel devices के अंदर देखने को मिलता है और android आपको purest phone में मिलेगा मतलब जो google ने develop कर दिया है और उसके बाद हम बात करते हैं कि यह skins है जो oem जो phone के manufacturers उसके सोड़ी चेड़ चाड़ करते हैं कहने को तो यह यार यह लोग कई बार कुछ अच्छे features भी जैसे कि screen recording feature अभी तक किसी भी phone के अंदर नहीं आया है गूगल की तरह से जितने भी phone में आप screen recording यूज कर रहे हैं वह या तो आपके manufacturer ने और इसको प्रेंस्टॉल करके बेजा हुआ है इंटरफेस के अंदर या आप कोई third party और इसके अंदर अगर आप माई का या रेडमी का अगर आप flagship phone बाइं नहीं कर रहे हैं तो आपके फोन के अंदर जो एंड्रोइड आ रहा है उसके अंदर आपको बहुत सारी एड्स मिल सकती यह एड्स हो सकती आपकी lock screen के अंदर कोई भी एप्स को लांच करते हुए अभ आपको सजेस्टन के थूँ इनकर अपना मी ब्राउजर है उसके अप उसके नोटिकेशन के थूँ आपको बताते रहेंगे कि आप इन्स्टाल कर लीजे यह देख लीजे तो यह एक काइंड ऑ ब्लोट वेर है जिसकी आपको जुरूरत भी नहीं है हाँ फीचर अगर आपक स्क्रीन शॉट लेने के प्रोसेस को आप थोड़ा इनायस करना है तो वो कीजे लेकिन यह जो साथ में मी प्राउजर मेरे साब से बहुत कम लोग यूज करते होंगे क्योंकि एंड्रोइड गूगल क्रोम प्री इंस्टॉल करके ही आपके फोन के अंदर आता है तो सब गू यह जोगों को यह बिल्कुल चीज़ नहीं लगती मतलग कम अन्यार आप अपना कुछ बिजन्स रिलेटेड कुछ कर रहे हैं यह कुछ आप अपना कुछ बहुत ही जिसमें आपका फोकस कॉंस्ट्रेट हुआ बड़ा उसमें पीच में आपको यह वल्गर सी आड़ा जाए मिलता है और हाँ मोटो के थोड़े अडिशनल फीचर जैसे को चॉप चॉप वला फीचर तो मिल जाता है लेकिन यार एमाई के फोंस के अंदर ऐसा आपको बहुत बार देखने को मिला होगा कि वह एप सजेसंस मिल जाते हैं प्री इस्टॉल बहुत सारे आपस आते हैं जो में जो एक नई स्मार्टफोन कंपनी उबर के आ रही है वो है रियल मी अभी तक तो अपने फोंस के अंदर जो कस्टमाइज स्किन यूज कर रहा था वही उस हो रही थी जो अपू विवो में प्रींस्टॉल आते थी क्योंकि है तो यह इनकी ही सिस्टर कंपनी क्यूंकि इ यह बहुत ही इंबरेस्ट करते थे कि इनके फोंस में एड़ आती है लेकिन जैसे रियल मी ओस इंट्रोडेउस हुआ रियल मी के स्पेशली फोंस के लिए तो यह इनोंने भी वैसा ही किया उसमें डाल डालके बेजना शुरू कर दिया और इनके फ्लैक्शिप फोंस के सब्सकाइब पर तास हो तो ही अब यह जा के ले लिए जै यह जाए जाके लिए यह जा प्रोंस के ले रही जाए अपर देष्ऑम्स के लिए घर मेरा जजुन को साल डाल ऱ नंने या pseudo- carne निर वी तू gid backpack protection. उसका नाम था TouchWiz, या TouchWiz में अब इन्हों ने क्या गरा हुआ था कि जैसे थर्ड पाटी आप्स है, जैसे ड्रॉप बॉक्स है, और जैसे कोई फाइल स्कैन करने का आता हुआ है, तो उसमें ये लोग प्री इंस्टॉल करके उसको बेचते थे, एड्स में इतनी सारी नहीं ह तो यार ये एप्स ऐसे थे कि जो अनिंस्टॉल ही होते थे, सिस्टम एप्स दिखाता था हमारा फोन का यूजर इंटरफेस, तो यार ये काफी अनॉइंग था, इसलिए मैंने तो उस ताइम तक कभी किसी को सजेस्ट ही नहीं करा कि सैंसंग का फोन आप बाई कीजिए, य अपर जो अडिशनल सारी चीजें हैं उसको ब्लोट वेर कह सकते हैं, तो यार ब्लोट वेर के अंदर ये जितने भी फालतू एप से इनको कोई भी यूज में भी करते हो करने वाले लोग लेकिन अगर आप सैंसंग का फोन यूज करें उसके अंदर आपको गूगल सर्विस अपको जैसे की सैंसंग अकाउट बनाना पड़ता है सैंसंग पे क्लाउड पे फोटो वगेरा बैक अप होती हैं तो लेकिन अभी जो रूमर्स आए हैं मैं नहीं जानता कि यह सच है या गलत है और मेभी यह नियर्बाइ फ्यूचर में सच हो भी सकते हैं तो यार मेभी ज फोटारी जो इस सेग्मेंट में कम्पणिस डॉमिनेट कर रही हैं मार्केट शेयर को उनको टक्कर भी देनी है और इसलिए इनको प्राइज भी कम रखना है काफी अग्रेसिव प्राइस पे भी फोन को लांच कर रहा है तो उस चकर में यार यह सैंसंग वाले भी अब अप अब अब अच्री बात है आप बाइगर सकते हैं सैंसंग इंडस्ट्री की सबसे बढ़िया वाली जो डिस्प्लेस होती है वो लेकर आता है तो यह अगे बात करते हैं कि आप कौन से फोन से ले सकते हैं अब चाहिना को बाइगाट कर लिया अब ये को औरियन कंपनी है इसका जो पेरेंट कंपनी है लेकिन फिर भी मोटरोला के जो फोन्स है उसमें आपको काफी इसकी बिल्ड बहुत अच्छी मिल जाते हैं पहले की जतने टाइमली नहीं है लेकिन इनका टाइमली मेरा मतलब यह है कि इनका जो एंड्रोइड होता है वो काफी नियर टो इन्टरफेस को आप मोडिफाय वगारा थीम्स वगारा वो फालतू चीज़े एड्ज वगारा आप देखने को नहीं मिलती है तो अगर आप मोटरोला का फोन बाए करते तो आप तो एक तो आपको दो साल तक सिक्योर्टी अपडेट्स भी मिलते हैं अब सिक्योर्टी अप पिक्सल को सिक्योर्टी अपडेट आ रहा है तो 19 जून के अराउंड मेरे मोटर वन पावर में भी सिक्योर्टी अपडेट हो चुका था तो यार मोटरोला का फोन अभी जैसे आप देखने हो कि फ्यूजन प्लस आने वाला है तो आप वो फोन भी बाए कर सकते हैं मोटरोल तो 22-24,000 के राउंड आता है और इंडिया में इसका प्राइस 17,000 निकल के है तो यार मोटरो का फोन भी आप चाहें तो बाए कर सकते हैं क्योंकि इस में मुझे स्टॉक और बहुत अच्छा लगता है तो उमीद है आपको ये वीडियो काफी इंफोर्मेटिव लगी होगी मैं आपको मैभी थोड़ा कंफ्यूज कर रहा हो मैं आपको नेक्स्तफ्विल आपने लेना हो तो आप ये चीज़े भी ध्यान रखेंगे तो आपको कौन सब फोले नहें है लेकिन हां अगर यार आपको सथा बाद बाद भी करने 77 अगर आप वी थोड़ा दियान देलें फ में मोटर वन फ्यूजन बाय करूंगा और मैंने बाय करा तो डेफिनिटल उसकी अन्वाक्सिंग और फर्स्ट इंप्रेशन वीडियो लेकर आपके लिए जरूर रहूंगा और गाइस उसके लावा यह टोटल जो वीडियो थी उस बूबनाने का मेरा मकसेट यही था कि थोड कौन-कौन से फोन में क्या फीचर मिल रहा है उसके अंड्रोइड में क्या है बर्जन वगएरा और अपडेट्स क्या है तो वह सब चीजे में चाता था कि आपके साथ डिसकस करूं क्योंकि यार प्रोसेसर दिखाके यह उसके बाकी सारे बैटरी बगएर बाकी फीचर लेकिन अब फोन के प्रोसेसर अच्छा होगा गेम कहलेंगे गेम कितनी ही एक टाइम पर गेम कहलेंगे लेकिन फोन का बाकी इंटरफेस तो आप सारा दिन यूस करेंगा तो यार ऐसे ही इसलिए यह मैंने आपके लिए वीडियो बनाई थी और मैं यार डिस्क्रिप्शन म में जो भी चिल रहा है आजकर तो थैंक्स यार थैंक्स पर वाचिंग यह वीडियो थोड़ा लंबा बन गया है बट मुझे लगता है कि जरूरी था यह थोड़ा आफी इंफोर्मेटिव वीडियो मेरे साथ था जो भी मुझे आज तक पता था इन चीजों के बारे में मैं तो थोड़ा थोड़ा करके आप सबको लिए लेकर रहा हूं तो नाय नेम इस की तक एंड थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो स्टेउन तिल नेक्स वीडियो